नमस्का तो आज आपे हम नैशनल अलिमिनियम कंपनी एने के नैलको स्टॉक के उपर बात करेंगे और लेटेस अबडेट ही आपे देखेंगे नैलको की बात की जाए जो स्टॉक में टू परसन से ज़्यादा गिराव डिकने को मिले है यहाँ पर आज सेलिंग प्रेशर काफी ज़्यादा बरतावा दिखाई दे रहा है Most importantly यहाँ पर 500 लेवल को ब्रेक आउट नहीं कर पा रहा है श्टॉक सक्सेसपुली वही से थोड़ी मोमेंटम चेंज होती भी दिखाए दे रहे स्टॉक के अंदर अगर यहाँ पर आप देख शदे की डाइसों की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख शदे की फिछले 2-3 दिनों से स्टॉक उसी लेवल के गरिबन जा रहा है पर सच्टे नहीं हो पा रहा है फिर से गिरावट हो चुकी नीचे आता है तो 220-225 लेवल जो है एज सपोटीव एक्ट हो सकती है नेलको के लिए अभी तक कौटो के नंबर्स भी सामने नहीं आए अगर कौटो के नंबर्स अच्छे आते तो स्टॉक में और भी रिकवरी हो जाएगी क्योंकि नेलको स्टॉक ऐसा स्टॉक है जहाँ पर गिरावट हम लोगों ने पिछले 3-4 महिनों में देखने को नहीं मिला बाकि काफी सारे स्टॉक में केरेक्शन देखने को मिला है और 2-3 महिनों के अंदर अगर वॉल्य में आपे कम होंगे तो मोमिटम थोड़ी विग बन सकती है नैशनल अलुमिनियम के अंदर